हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? और आज हम देख रहे हैं dr harisingh gour university sagar के एंड सेमेस्टर वालों के टाइम टेबल घोषित हो गए हैं। आपकी डेट आ गई हैं जो लास्ट ईयर के विद्यार्थी हैं या जो लास्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं। तो आज हम देखेंगे आपका पेपर कब होगा। इससे पहले हम इंस्ट्रक्शन देख चुके हैं कि आपका ओपन बुक एग्जाम कैसे होना है, वो हम सब कुछ देख चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप वो जाकर वीडियो देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम देख रहे हैं time table date sheet for C B C S, जिसे चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम कहते हैं। Online open book blended mode B A six sem का। बी ए सिक्स सेम है जिसमें रेगुलर है, बैकलॉग है और री रजिस्ट्रेशन अगर आपने करवाया है, एंड सेमेस्टर एग्जामिनेशन है जो सितंबर में है, आपका टाइम टेबल आ चुका है। आपका पेपर का टाइम है तीन बजे से लेकर पाँच बजे तक। पेपर कोड है और नेम ऑफ पेपर है। जैसे कि इक्कीस सितंबर दो हज़ार बीस मतलब मंडे, सोमवार को जैसे कि ये पेपर दिए गए हैं, इन इनका पेपर है। जैसे कि छः कोड सात दिए गए हैं। जैसे सोशलॉजी और ऑफ डेवलपमेंट का पेपर है आपका तीन बजे से पाँच बजे का तक। इंडियन सोशल प्रॉब्लम है आपका तीन बजे से पाँच बजे तक। सृजनात्मक हिंदी विधाएँ हैं, हिंदी भाषा और जनसंचार माध्यम है, एंशियंट इंडियन न्यूमिस्मेटिक्स है, इंडियन आर्कियोलॉजी है और कॉम्प्लेक्स एनालिसिस। तो इक्कीस सितंबर को ये सब पेपर जिन जिन के बीए में हैं अगर आपके लास्ट सेम में, तो आपका तीन बजे से पाँच बजे तक पेपर है। मैं एक बार फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ, तीन बजे से पाँच बजे इक्कीस सितंबर मंडे। पेपर किसका है? लास्ट सेम वालों का। किसका? बीए का, BA six sem, BA six sem. क्योंकि मुझे काफ़ी कमेंट आ रही थी कि सर टाइम टेबल डालिए। इसके बाद हम और कुछ देखेंगे। तो B A six sem, B A six sem का यह पेपर मतलब आपका पेपर होगा। तो बी ए सिक्स सेम। उसके बाद बाईस सितंबर को फिर से पेपर हो गए जो जो वो हैं quantitative method second, public finance, economic development और जो ड्रामा है जिनका सब्जेक्ट बीए में उनका पेपर होगा। सिक्स सेम वालों का मैं बात कर रहा हूँ। इंडियन थिएटर पर्सनैलिटी और contemporary issues in Indian education. उसके बाद तेईस सितंबर को डिजाइन ऑफ एक्सपेरिमेंट का होगा, ज्योग्राफी ऑफ इंडिया का होगा, काव्यशास्त्र का होगा। तो ये सब आपके पेपर होंगे। तो ये तो हो गई बीए वालों की बात। इस प्रकार से आपके पेपर होंगे। तो सत्ताईस सितंबर की हैं फिर जिसमें इंडियन इकोनॉमी सेकंड है जिनका सब्जेक्ट है लास्ट सेम में, उनका पेपर होगा। तो ये सब पेपर होंगे। इसके बाद अब हम लोग देखेंगे सिक्स सेम वालों के रेगुलर बैकलॉग के देख रहे हैं। अब हम देखेंगे बीएससी वालों की। अगर आपका बीएससी सब्जेक्ट है, सिक्स सेम में हैं आप, मतलब आप लास्ट ईयर में हैं, तो अगर आपका सब्जेक्ट है इकोनॉमिक बॉटनी एंड बायोटेक्नोलॉजी, तो आपका पेपर इक्कीस सितंबर को होगा। ये भी पेपर तीन बजे से पाँच बजे तक है। इसमें आपको फॉरेंसिक फिजिक्स और बैलिस्टिक का पेपर होगा। फॉरेंसिक मेडिसिन एंड सीरोलॉजी वालों का भी पेपर इक्कीस सितंबर को होगा। इसके बाद जो इम्पोर्टेंट पेपर हैं, जैसे कि जिनने अप्लाइड जियोलॉजी है, उनका तेईस सितंबर को पेपर होगा। तीन बजे से पाँच बजे तक ये सब पेपर होंगे। तो ये तो हुआ है बीएससी वालों के। तो आपके पेपर कब से कब तक चलेंगे? तो इक्कीस सितंबर को है, बाईस को है, तेईस को है, चौबीस को है, पच्चीस को है। तो इस प्रकार से ये पेपर होंगे। उसके बाद अब हम देखेंगे Bcom वालों के। अगर आप Bcom हैं और अगर आपका सब्जेक्ट बैंकिंग एंड इंश्योरेंस है तो आपका पेपर 21 सितंबर 2020 मंडे को होगा। बैंकिंग एंड इंश्योरेंस 21 सितंबर 2020 मंडे, लेकिन आपका पेपर का टाइम 10 से 12 बजे है। पॉइंट आउट कीजिए ये बात, आपका पेपर टाइम 10 बजे से 12 बजे तक है। अगर आपका Bcom है तो आपका पेपर होगा 10 से 12 बजे तक, पेपर 10 से 12 बजे तक होगा। इसके बाद अगर आपका सब्जेक्ट फंडामेंटल्स ऑफ इन्वेस्टमेंट है तो 22 सितंबर को होगा। 23 सितंबर को पर्सनल सेलिंग एंड सेल्समैनशिप वालों का पेपर होगा। और सबसे महत्वपूर्ण सब्जेक्ट इंडियन इकोनॉमी, अगर आपका कोड पेपर कोड है C O M G E six one one, अगर आपका इंडियन इकोनॉमी सब्जेक्ट है तो आपका पेपर 24 सितंबर 2020 मतलब गुरुवार को पेपर होगा। 10 से 12 बजे तक आपको पेपर होगा। तो ये तो Bcom वालों की बात हो गई। अब बात कर रहे हैं bachelor of fine art, bachelor of fine art and bachelor of fine art and performing art वालों के पेपर को हम, हम देखेंगे। तो अगर आप लास्ट टाइम में हैं तो आपका पेपर होगा 24 सितंबर 2020 को हिस्ट्री ऑफ आर्ट का पेपर होगा आपका। उसके बाद 25 सितंबर को होगा एडवर्टाइजिंग प्रोफेशन एंड प्रैक्टिस। तो अब हम बात करेंगे Llm वालों की। जी हाँ दोस्तों, Llm वालों के काफ़ी महत्वपूर्ण है Llm. तो Llm फोर्थ सेम में जो 26 सितंबर को होगा उनका इंश्योरेंस लॉ का पेपर, जिसमें इंश्योरेंस लॉ का आपका पेपर होगा। पेपर की टाइमिंग आपकी 3 बजे से 5 बजे तक रहेगी। उसके बाद 27 सितंबर को होगा लीगल रिसर्च और मेथोडोलॉजी। उसके बाद 27 तारीख को लीगल रिसर्च और मेथोडोलॉजी का पेपर होगा। उसके बाद 28 तारीख को होगा law of industrial and intellectual property. उसके बाद 29 सितंबर को होगा science technology and human rights. तो अब हम Llm वालों की बात कर चुके हैं। अब बात होगी B L L B honours की जो लास्ट मतलब टेंथ सेमेस्टर में हैं, अब उनके हम देखेंगे। तो इनडायरेक्ट टैक्सेशन का पेपर होगा 21 सितंबर को, ये भी पेपर 3 बजे से 5 बजे तक होगा। उसके बाद इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी पार्ट थर्ड, यह पेपर होगा आपका 22 सितंबर को। 23 सितंबर को होगा आपका अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेसोल्यूशन सिस्टम, जिसे ADRS कहते हैं। उसके बाद लास्ट पेपर होगा आपका कंप्यूटर एजुकेशन सेकंड, और वो आपका 24 सितंबर को होगा। इसके बाद जो पेपर देख रहे हैं वो अब हम लोग देखेंगे बी फार्मा वालों के जो लास्ट ईयर में है, मतलब एट्थ सेम में है, उनका 21 सितंबर से 24 तक उनके रेगुलर पेपर होंगे। एक पेपर 21 को, एक 22 को, एक 23 को और एक 24 को। तो आप यह सब देख सकते हैं। इसके बाद अब हम देखेंगे bachelor of journalism second sem वालों की। तो बैचलर ऑफ जर्नलिज्म वालों के अब हम देखेंगे तो उनका पेपर 10 बजे से 12 बजे तक होगा। एक पेपर 21 को होगा, एक 22 को होगा और 23 तारीख को उनका मीडिया लॉ का पेपर होगा।
इसके बाद अब हम देखेंगे बी लैब। जी हाँ दोस्तों, बी लैब का पेपर एक इक्कीस तारीख को होगा, जिसमें knowledge of organisation and information processing cataloguing theory का होगा। उसके बाद आपके पेपर रेगुलर चलेंगे चौबीस तारीख तक और आपके पेपर का टाइम है दस बजे से लेकर बारह बजे तक। इसके बाद अगर आप L L B three years में हैं तो आपके पेपर इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस रेगुलर चलेंगे आपके तीन दिन पेपर और टाइम होगा दस बजे से बारह बजे तक। इसके बाद अब हम लोग देखेंगे बीबीए वालों के। बीबीए वालों के पेपर इक्कीस तारीख से छब्बीस तारीख तक रेगुलर चलेंगे और इनका जो पेपर का टाइम है वो है दस बजे से लेकर बारह बजे तक। इसके बाद है बी ए बी एड और B S C B Ed. काफ़ी महत्वपूर्ण सब्जेक्ट हैं B A B Ed, B S C B Ed काफ़ी इंपॉर्टेंट माने जाते हैं, इनके जो सब्जेक्ट रहते हैं। तो इनका पच्चीस तारीख से आपके तीस तारीख तक पेपर होंगे। टाइम रहेगा आपका तीन बजे से लेकर पाँच बजे तक। तो बी ए बी एड भी है यहाँ पर और B S C B Ed भी है। इसके बाद अगर आपका एम ए इकोनॉमिक्स है तो आपका छब्बीस को पेपर होगा, सत्ताईस को होगा, अट्ठाईस को होगा, उनतीस में लास्ट में होगा रूरल इकोनॉमी पार्ट सेकंड। तो इसके बाद एम ए पॉलिटिकल साइंस, अगर आपका एम ए पॉलिटिकल साइंस है तो आपका मॉडर्न पॉलिटिकल थ्योरी का पेपर होगा छब्बीस तारीख को और दस से बारह बजे तक आपका पेपर होगा। उसके बाद आपका होगा gender and governance in India, उसके बाद कंपैरेटिव पॉलिटिक्स और उसके बाद इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन। इसके बाद एम ए पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, अगर आपका दोस्तों एम ए पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है तो आपकी छब्बीस से लेकर उनतीस तारीख तक आपके पेपर चलेंगे। इसके बाद है M A sociology. M A sociology वालों के पेपर भी ऐसे ही चलेंगे छब्बीस तारीख से अट्ठाईस तारीख तक, इनका भी टाइमिंग दस से बारह बजे तक रहेगा। तो इस प्रकार से आज हमने जाना आपके पेपर का टाइम क्या रहेगा। कोई कोई दो घंटे का आपका पेपर होगा, किसी का दस से बारह होगा तो किसी का तीन से पाँच होगा। दोस्तों इस चैनल पर आपके लिए प्रीवियस ईयर के एंट्रेंस पेपर भी अवेलेबल हैं, लेकिन दोस्तों अगर आप dr harisingh gour university की और जानकारी चाहते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट कर दें, क्योंकि जिस अगर आप सब्सक्राइब कर देंगे तो आपके पास dr harisingh gour university से रिलेटेड और वीडियो आ जाएंगी जब भी कोई करंट न्यूज़ आए या कोई भी ऐसा मैटर चल रहा हो। तो प्लीज़ चैनल को कर दें सब्सक्राइब और दबा दें बेल आइकन। तो धन्यवाद। वीडियो को।